नमस्कार साथियों, मेरा नाम है SonuNigam और आप देखना शुरू कर चुके हैं सेंटर फॉर सोशल स्टडीज़ की वीडियो। geography मानव भूगोल के सिद्धांत का ये दसवां चैप्टर होगा, manav basti. manav basti चैप्टर नंबर टेन, और ये इसका, इस किताब का आखिरी चैप्टर भी है। manav basti, जैसा कि आप शब्द से पहचान सकते हैं कि जब आप manav basti के बारे में पढ़ें, जब आप manav basti के बारे में पढ़ेंगे तो इसका मतलब ये आपके निवास स्थान, चाहे आप ग्रामीण परिवेश में रहते हों, चाहे आप शहरी परिवेश में रहते हों, चाहे आप दिल्ली जैसे मेट्रोपॉलिटन सिटी में रहते हों, या आप बिहार या बिहार के किसी दूर दराज के देहात क्षेत्र में रहते हो, या आप हिमाचल प्रदेश के किसी पहाड़ी पर रहते हो, जो आपका निवास स्थान है वो असल में बस्ती कहलाता है। वो नगरीय बस्ती हो सकती है, वो ग्रामीण बस्ती हो सकती है। तो मानव का जो निवास स्थान होता है वो बस्ती कहलाता है, जहाँ पे घरों का एक समूह हो, वो पास हो सकता है, वो दूर हो सकता है, लेकिन एक घरों का समूह हो, उसमें एक पैटर्न होता है। वो सारी चीज़ों की हम बात करेंगे इस चैप्टर में। मूलतः मुख्य रूप से हम जब manav basti का वर्गीकरण करते हैं तो उसके कई आधार हो सकते हैं, लेकिन जो किताब के अनुसार और सिलेबस के अनुसार जो मुख्य वर्गीकरण है वो ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्ती के ऊपर है। तो ये जो वीडियो होगी इसको पे हम फोकस करेंगे ग्रामीण बस्ती के ऊपर, और जो दूसरी पार्ट टू है जिसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है उसमें मैंने बात की है नगरीय बस्ती की। तो मैं शुरू करता हूँ। बस्ती क्या है? तो मैंने जैसा आपको पहले ही बता दिया, बस्ती क्या है तो एक ऐसा स्थान जो साधारण रूप से स्थायी या अस्थायी रूप से, या स्थायी बसावट हो या अस्थायी बसावट हो। देखिए सरकार क्या करती है, जब कोई बाढ़ आ जाती है, कोई दंगा दंगा हो जाता है तो क्या करती है, उस क्षेत्र से दूर एक बस्ती बसा देती है ताकि वहाँ पर राहत का कार्य किया जा सके। बाढ़ आ गई तो वहाँ लोगों को पहुँचा दिया जाए, वहाँ लोग सुरक्षित रह जाए, तो वो अस्थायी रूप से होता है। जैसी बाढ़ चली जाती है लोग वापस आ जाते हैं, लेकिन वो भी बस्ती ही कहलाती है एक तरह से, है ना। रिलीफ कैंप कह सकते हैं हम उसे, लेकिन वो भी अस्थायी या अस्थायी या अस्थायी रूप से बसा हुआ कोई भी क्षेत्र जहां पे मकानों का समूह हो, हम उसे क्या कहेंगे, बस्ती कहेंगे। हालांकि जैसा मैंने आपको बता दिया कि बस्ती बस्तियों को जो है, बस्तियों को ग्रामीण और नगरीय क्षेत्र में बांटा जाता है, लेकिन इसे किस आधार पर बांटा गया है कि ये ग्रामीण क्षेत्र है, ये नगरीय बस्ती है, इसके ऊपर चर्चा की जानी बहुत ज़्यादा जरूरी है। उसका जो कोर है वो मैं आपको बताऊंगा कि भारत में किस आधार पर हम बांटते हैं कि ये नगरीय बस्ती है, ये ग्रामीण बस्ती है, वो इंपॉर्टेंट है और वो एक नंबर में भी आता है। और भी इसके अलावा कुछ मुख्य आधार हो सकते हैं बस्तियों के वर्गीकरण के। हालांकि जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे अगर हम जनसंख्या को ले लें, जैसे जनसंख्या एक आधार हो सकता है, जनसंख्या एक आधार हो सकता है। लेकिन आप दिक्कत यहाँ पे ये है, जैसा कि आपको किताब में भी बताया गया है कि हमारे देश में एक गांव की जो जनसंख्या है, कुछ गांव ऐसे भी हैं जहाँ पे हज़ार हज़ार, बारह बारह हज़ार, बीस बीस हज़ार लोग रह रहे हैं, इतने इतने बड़े बड़े जनसंख्या के गांव भी हैं। यूरोप की तरफ अगर आप जाएंगे, पश्चिमी यूरोप के गांव में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे गांव की तो बात छोड़िए, कई शहर ऐसे हैं जहाँ की जनसंख्या आपको बीस हज़ार नहीं दिखेगी। ठीक है, यूथोपिया वगैरह में आप जाके देखेंगे तो कई शहर ऐसे हैं जहाँ पे बीस हज़ार की जनसंख्या आपको नहीं मिलेगी। तो जनसंख्या क्या एक बेसिक आधार हो सकता है कहने के लिए कि भाई जहाँ पे कम जनसंख्या हो वो गांव और जहाँ ज़्यादा जनसंख्या हो वो शहर? लेकिन ये भी नहीं हो सकता, जैसा मैंने आपको इस एग्जांपल में बताया कि भारत में तो गांव में बीस बीस हज़ार की जनसंख्या भी है, लेकिन यूरोप के शहरों में भी बीस हज़ार की जनसंख्या नहीं है। तो आप ये बंटवारा नहीं कर सकते। इसका मतलब, मेरा कहने का मतलब ये है। कार्य के आधार पर अगर आप देखें तो ये एक अच्छा बंटवारा हो सकता है कि भाई कार्य के आधार पर हम बांट सकते हैं ग्रामीण और शहरों को, क्योंकि आपको पता है कि गांव के इलाके में जो गांव के क्षेत्र है वहाँ पे कार्य कौन से कार्य किए जाते हैं, ज़्यादातर प्राथमिक कार्य किए जाते हैं। अब प्राथमिक कार्य क्या है, मैंने इसके ऊपर पूरी वीडियो बना रखी है, पूरा चैप्टर पढ़ाया हुआ है, तो वहाँ यहाँ मैं नहीं बताने वाला, फिर भी मैं छोटा सा बता देता हूँ कि प्राथमिक कार्य मतलब जिसको कृषि वगैरह हम कहते हैं, जो प्राकृतिक रूप से जुड़ा हुआ होता है, तो ये गाँव में किया जाता है। शहरों में आप जानते हैं कि द्वितीयक या तृतीयक कार्य किए जाते हैं। द्वितीयक मतलब उद्योग धंधों में जो काम किए, जो विनिर्माण क्षेत्र होता है। तृतीयक मतलब सेवा क्षेत्र। तो आप देखेंगे शहरों में ज़्यादातर लोग यही करते हैं, प्राथमिक कार्य बहुत कम लोग करते हैं या करते भी नहीं हैं। ठीक है, तो ये कुछ आधार हो सकते हैं क्षेत्रों को बांटने के, ग्राम और नगर को बांटने के लिए। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि भारत में नगरीय बस्ती किसे कहा जाता है और ग्रामीण बस्ती किसे कहा जाता है। भारत में किसे नगरीय बस्ती कहोगे और किसे ग्रामीण बस्ती कहोगे। तो नगरीय बस्तियों को लेकर जो आपके पेज नंबर 93 पर जो आपको दिया हुआ है कॉलम के अंदर, उसे आप पढ़ सकते हैं आप, और मैंने भी यहाँ पे दे रखा है कि ग्राम भारत के अंदर नगरीय बस्ती कौन सी है। तो 1991 की जनगणना के अनुसार कुछ पैरामीटर्स दिए गए हैं कि अगर ये पैरामीटर आपने पूरे कर दिए, ये ये पैरामीटर आपने पूरे कर दिए, तो आप जो है नगरीय बस्ती कहलाएंगे या आपका नगरीय बस्ती के अंदर आपकी गिनती होगी। तो क्या है वो पैरामीटर? पैरामीटर ये कहता है कि जो भी स्थान, वह सभी स्थान जहां जहां पर नगर पालिका हो, नगर निगम हो, कोई छावनी बोर्ड हो, कंटेनमेंट जोन हो कोई, जैसे दिल्ली कैंट वगैरह है, अम्बाला कैंट वगैरह है, तो ऐसा कोई जहाँ जो सेनाओं जो सेनाओं की पूरी बस्ती होती है वो हो, इन सब जगहों की जो जनसंख्या है कम से कम पाँच हज़ार हो। हालांकि पाँच हज़ार से ऊपर ही होती है, पाँच हज़ार तो आप मान ही नहीं सकते, पाँच हमारे यहाँ तो पाँच हज़ार तो गाँव के अंदर होती है अधिकतर गाँव में, तो पाँच हज़ार से ज़्यादा जनसंख्या होनी चाहिए।
पिछहत्तर प्रतिशत पुरुष, सेवेंटी फाइव प्रतिशत जो पुरुष हैं उस जगह के, वो पिछहत्तर प्रतिशत पुरुष जो हैं गैर कृषि कार्य करते हों। गैर कृषि कार्य का मतलब यह है कि कृषि को छोड़कर बाकी सारे कार्य करते हो, जैसे कि दुकान चलाते हो, सर्विस करते हो, उद्योग धंधे में काम करते हो, अपनी खुद की दुकान हो, कोई कंपनी हो, इस प्रकार के कार्य करते हो पिछहत्तर प्रतिशत पुरुष। और जनसंख्या का घनत्व 400 व्यक्ति हो। अब जनसंख्या का घनत्व क्या है भाई, ये भी हमने जो है चैप्टर नंबर टू में बताया हुआ है, आप उसकी वीडियो देख सकते हैं अगर आपको नहीं पता, क्योंकि जो बच्चे फॉलो कर रहे हैं सीरीज को उनको पता है ये। तो ये पैरामीटर अगर पूरे कर दिए तो ऐसे सभी स्थानों को नगरीय बस्ती कहा जाएगा, और जो ये पैरामीटर पूरे नहीं कर पाते उन्हें ग्रामीण बस्ती कहा जाता है। बस सिंपल। अब बस्तियों के प्रारूप, बस्तियों के प्रारूप मतलब बस्ती के कितने प्रकार होते हैं, तो बस्ती को देखिए आकृति के आधार पर, हालांकि ग्रामीण और नगरीय पे तो बांट दिया, उसकी तो हम पूरे चैप्टर में चर्चा करेंगे। आकृति के आधार पर जो बस्तियों का है प्रारूप, ध्यान रखिए मैं बस्तियों की बात कर रहा हूँ, सिर्फ ग्रामीण या सिर्फ नगर की, नगर बस्ती की नहीं, मैं सारे बस्तियों की बात कर रहा हूँ, सभी प्रकार के बस्तियों की बात कर रहा हूँ। उन बस्तियों का अगर प्रतिरूप आपको देखना पड़े तो वो जो है आकृति के आधार पर या तो संहत बस्तियां होती हैं या फिर प्रकीर्ण बस्तियां होती हैं, प्रकीर्ण बस्तियां होती हैं। तो संहत बस्तियां क्या होती हैं? संहत बस्तियों का मतलब है, संहत बस्तियों का मतलब है ऐसी बस्तियां जहां पर मकान एक दूसरे के समीप हो, जहां पर मकान एक दूसरे के समीप हो यानी पास हो, ठीक। तो ऐसी बस्तियां जहां पे मकान एक दूसरे के पास, जैसे कि आप अमूमन आप जहां आप रहते होंगे मेरे ख्याल से वहां भी जो है मकान एक दूसरे के आसपास ही होगा, है ना। आमतौर पे मैदानी इलाकों में ये पाए जाते हैं, शहरों में ये ज़्यादा पाए जाते हैं। गांव भी जो मैदानी गांव होते हैं, जो मैदान में जो सपाट क्षेत्रों में जो गांव है वहाँ भी जो है घर एक दूसरे के आसपास होते हैं, तो उन्हें हम संहत बस्तियाँ कहते हैं आकृति के आधार पे, डिज़ाइन के आधार पे, ठीक है। अब यहाँ पे जो है उपजाऊ मिट्टी होती है, इसीलिए तो वो एक जगह रह रहे हैं और समतल मैदान है। व्यवसाय भी यहाँ पे आप देखोगे तो एक समान ही होता है लगभग लगभग, ठीक। दूसरी होती है प्रकीर्ण बस्तियाँ। प्रकीर्ण बस्ती कौन सी होती हैं? जाहिर सी बात है ये इसकी उल्टी होंगी, जहां पर मकान एक दूसरे से कुछ दूरी पर हो। जहाँ पे जो मकान मकान है वो एक दूसरे की से कुछ दूरी पर होती हैं। अब इसका मतलब क्या है? अब आपने देखा है ना पहाड़ों वहाड़ों पे आपने देखा होगा कि एक एक घर यहाँ पर है, एक घर जो है उससे थोड़ी सी 20 मीटर 25 मीटर दूर है, फिर दूसरा घर उससे भी दूर है। और एक गांव में जो आप देखते हैं कि ज़्यादा नहीं अस्सी अस्सी गांव तो अस्सी घर भी बहुत हो गए, पचास साठ, कुछ गांव तो ऐसे जहाँ पे बीस बीस घर हैं सिर्फ, और एक गांव दूसरे गांव से बहुत दूर होता है। पहाड़ों की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये आपको नज़र आ सकता है। मरुस्थल में ऐसा होता है। तो ये आप देख रहे हैं कि प्रकीर्ण बस्तियां जो हैं पहाड़ों पर अधिकतर पाई जाती है, जहाँ पे दूर दराज जो हैं एक दूसरे से घर होते हैं। और आपको इसका एग्जाम्पल पेज नंबर 93 पे भी दिया है आपकी किताब में। तो आकार के आधार पर अगर आप बस्तियों को बांटें तो ये दो प्रकार, तो दो प्रकार की हैं। याद रखिए मैंने बस्तियों के प्रकार कहा है। जैसे ही मैं कहूंगा कि ग्रामीण बस्तियों के प्रकार, आकृति के आधार पर ग्रामीण बस्तियों के प्रकार, जब मैं ग्रामीण जोड़ दूंगा तो वहां पे अलग आ जाएंगी आकृतियां। लेकिन सिर्फ जब सिर्फ बस्तियों के प्रकार पूछे जाएं आकृति के आधार पे तो सिर्फ इन दोनों का जिक्र करना है। अब आ जाते हैं हम कि ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक। या जाहिर सी बात है, ये मैंने क्वेश्चन दे रखा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इससे पूछा जाता है ग्रामीण से रिलेटेड। अब ग्रामीण बस्तियां क्या होती हैं ये आपको अगर मैं बता दूं तो जैसा मैंने आपको बता दिया है कि ग्रामीण बस्तियां क्या हैं, जहाँ पे लोग जो हैं वो प्रकृति से ज़्यादा जुड़े हुए होते हैं, प्रत्यक्ष रूप से भूमि के ऊपर काम करते हैं, यानी कि खेती वेती करते हैं, मत्स्य पालन करते हैं, आसपास के तालाब से मछली पकड़ने का काम करते हैं, या वनों की कटाई करके उसे उसको फिर बेचते हैं, या जड़ी बूटी वगैरह इकट्ठा करते हैं। तो ये जो हैं, या मवेशियों को पालते हैं, तो इस प्रकार के काम करने वाले प्राथमिक क्रिया कहलाती है। और जहाँ प्राथमिक क्रियाएं अधिकतम की जाती हैं वो ग्रामीण क्षेत्र है। अब ग्रामीण बस्तियों को, यानी कि जो ऐसे लोग जो इस, इस परिवेश का काम करते हैं और ऐसे लोग जहाँ घर रह, बना के रहते होंगे, वो ग्रामीण बस्ती कहलाएगी। तो ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि कहाँ पर ग्रामीण बस्तियाँ ज़्यादा होंगी, कहाँ पर ग्रामीण बस्तियाँ ज़्यादा होंगी या कि कहाँ पर कम या कहाँ पर ज़्यादा होंगी, तो इस बारे को हम क्या पढ़ते हैं कि ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले कारक, कि किन स्थितियों पे ग्रामीण बस्तियाँ बसाई जा सकती है। तो आप देखेंगे कि छः कारक या छः कारण जो हैं दिए हुए हैं। जो शुरुआत के चार कारण हैं, जैसे जलापूर्ति, भूमि, उच्च भूमि के क्षेत्र और गृह निर्माण सामग्री, इसे मैं भौगोलिक कारकों में गिनता हूं। इसे मैं भौगोलिक कारक मानता हूँ। तो जब ये हो गया भौगोलिक कारक, इसके अलावा जो दो कारण हैं वो अलग हैं। ये चारों को मैं भौगोलिक कारक मानता हूँ, तो ये चार आ जाते हैं, महत्वपूर्ण है ये चार। कौन कौन से? जैसे कि जल आपूर्ति। जाहिर सी बात है, जब आपने जनसंख्या को प्रभावित करने वाले कारक पढ़े थे तो उसमें भी आपने ये सब चीज़ें पढ़ी हैं, तो आपको लिए कुछ नया नया तो है नहीं, है ना। तो ये भी आप जानते ही हैं कि जहाँ जल की आपूर्ति अधिक होगी, जहाँ जल आसानी से मिल जाएगा, वहाँ लोग ज़्यादा अपनी बस्ती बसाएंगे। यहाँ तक कि हमारी तो जितनी भी सभ्यताएं हुई हैं, जितने भी बड़े बड़े शहर हैं, महत्वपूर्ण शहर हैं दुनिया के, वो सब नदी के किनारे बसे हैं। क्यों? क्योंकि जल से आपकी जो जो आपकी आवश्यकता है वो पूरी होती है। यहाँ तक कि जल को पाने के लिए तो लोग इतने, इतनी आवश्यक वस्तु है कि लोग ऐसे इलाकों में भी रहने के लिए तैयार हो जाते हैं जो असुविधाजनक होते हैं, जैसे कि दलदल के आसपास के क्षेत्र में भी रहने के लिए तैयार हो जाते हैं, नदी के किनारे रहने के लिए तैयार हो जाते हैं जहाँ पे बाढ़ का खतरा हमेशा बना रहता है, फिर भी वो रहने के लिए तैयार हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जल की पूर्ति मिल जाती है, जल आसानी से मिल जाता है। वरना जल से दूर आप रहेंगे तो डेढ़ डेढ़ किलोमीटर, दो दो किलोमीटर आपको पीने का पानी भरने जाना पड़ता है। जैसा आप मरुस्थली इलाके में देखते हैं कितना दूर जल लेके जा, लेने के लिए जाना पड़ता है। तो ग्रामीण बस्तियां ऐसे स्थान पे ज़्यादा पाई जाती हैं जहाँ पे जल के स्रोत आसपास हों, चाहे स्थिति सुविधा असुविधाजनक क्यों ना हो, अगर जल मिल रहा है तो वहाँ रहने के लिए तैयार हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जल का प्रयोग पीने के लिए होता है, खाना बनाने के लिए होता है, वस्त्र धोने के लिए होता है, खेती की सिंचाई करने के लिए होता है, मछली पालने के लिए होता है। तो जब इतने सारे काम होते हैं और वो भी प्राथमिक कार्य के, तो ग्रामीण बस्तियाँ यहाँ पे बसाई जाती हैं अगर जल आपूर्ति अच्छी है तो, नहीं है तो नहीं बसाई जाएंगी। दूसरा है भूमि। दूसरा है भूमि। अब भूमि किस प्रकार से प्रभावित करती है ग्रामीण बस्तियों को? देखिए, भूमि बहुत महत्वपूर्ण एक कारक है ग्रामीण बस्तियों के लिए, क्योंकि ग्रामीण बस्तियों का जो मुख्य कार्य है वो है खेती। अगर भूमि उपजाऊ है, अगर भूमि में की मृदा में उर्वरकता है, अगर भूमि ज़्यादा सपाट है यानी कि मैदानी है, उपजाऊ है, नदी घाटियों के आसपास है, तो जनसंख्या अधिक रहेगी, ग्रामीण बस्तियां अधिक रहेंगी। यूपी और बिहार का आप क्षेत्र देख लीजिए, बंगाल का आप क्षेत्र देख लीजिए, सपाट मैदान है, जलापूर्ति बहुत बढ़िया है यमुना और गंगा के, यमुना गंगा नदी के कारण, तो आपको गांव भी सबसे ज़्यादा यूपी बिहार में मिलेंगे। बिहार में तो पूरे ही गांव ही गांव हैं। क्यों? क्योंकि जो मिट्टी है वो उपजाऊ है, तो वहाँ पे ग्रामीण बस्तियाँ भी ज़्यादा हैं। तो मनुष्य की बस्ती बसाने के लिए उस भूमि को चुनता है जहाँ पे कृषि कार्य किया जाता है, भूमि उपजाऊ हो, है ना, भूमि उपजाऊ हो तो वहाँ पे। दक्षिण पूर्वी एशिया में रहने वाले लोग तो नदी घाटी के निम्न भाग में भी रहते हैं, यानी कि जो नदी घाटी के आसपास का इलाका है, जो निचला इलाका है जहाँ पे पानी भर जाता है, उस इलाकों में भी रहते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ नमी बनी रहती है, पानी आसानी से मिट्टी को मिलता रहता है, तो चावल उगाने में आसानी होती है और जो चावल की कृषि करने के लिए सहायक है। तो आप देखिए कि किस तरह से यहाँ पे ग्रामीण बस्तियाँ अधिक बसाई जाती है। तीसरा आ जाता है उच्च भूमि के क्षेत्र। अब उच्च भूमि के क्षेत्र भी ग्रामीण बस्तियों को बहुत प्रभावित करते हैं। क्यों? क्योंकि उच्च भूमि के क्षेत्र जो हैं बाढ़ से बचते हैं, क्योंकि वहाँ बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता अगर आपकी जो भूमि है वो उच्च स्थान पे है तो आप, है ना, तो एक ये कारण हो सकता है कि बाढ़ से बचने के लिए। तो आवास, निवास स्थान के लिए लोग उच्च भूमि को, ऊंच, ऊँची भूमि ज़्यादा चुनते हैं। आप देख लीजिए, आप भी जब घर वर लेने जाते हैं, प्लॉट खरीदने जाते हैं, तो आप देखते हैं कि गहरा प्लॉट तो नहीं है, ऊंचा प्लॉट आप ढूंढने की ढूंढते हैं। क्यों? क्योंकि रहने के लिए ऊंचा प्लॉट अच्छा होता है या ऊंची भूमि ज़्यादा सही होती है। जिन इलाकों में ऊंची भूमि नहीं है और लोग रह रहे हैं, वहाँ भी वो लोग क्या करते हैं, जैसे दलदली क्षेत्र, उष्णकटिबंधीय देशों के अंदर जो दलदली क्षेत्र होते हैं, वहाँ लोग अपने मकानों को स्तंभों पर बनाते हैं, लकड़ियों पे बनाते हैं, बांसों के ऊपर बनाते हैं। आप पेज नंबर 94 पे चित्र नंबर 10.4 देख सकते हैं। या आपने देखा होगा वेलकम फिल्म में जो आखिरी का सीन आता है, वो घर जो होता है किस तरह से बांस के ऊपर खड़ा होता है। खैर ठीक है, तो लोग उच्च भूमि को इसलिए चुनते हैं क्योंकि यहाँ बाढ़ से बचा जा सकता है और मकान और जीवन दोनों ही सुरक्षित रहते हैं। ये कारण होता है कि इसलिए उच्च भूमि को चुना जाता है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है गृह निर्माण सामग्री। जहां आपको घर बनाने की सामग्री आसानी से मिलेगी वहां आप जो है अपना निवास स्थान चुन लेंगे। भाई आपको ईंट पत्थर लकड़ी आसानी से प्राप्त हो गया तो आपने बस्ती बना ली, क्योंकि ईंट पत्थर लकड़ी इन्हीं की तो जरूरत होती है और इन्हीं की तो आवश्यकता होती है ना घर बनाने में, तो आपने बना ली। पहले ज़माने में क्या हुआ कि जो वन थे उन वनों को काट काट के काट काट के लकड़ी का इस्तेमाल कर करके अपने प्राचीन गांव बसाए गए, है ना। ऐसे ही हुआ था हमारे देश में भी कि वनों को काटा गया, फिर उन्हीं उन्हीं जगहों पे जो है आ, अपने ग्रामीण बस्तियां बसाई गई हैं प्राचीन क्षेत्रों में। कुछ एग्जाम्पल भी हैं इसके, कुछ एग्जाम्पल भी हैं इसके और इम्पोर्टेंट, जैसे कि चीन का जो लोयास क्षेत्र है वहाँ के निवासी जो है कंदराओं में अपना मकान बनाते हैं। या अफ्रीका के जो सवाना का क्षेत्र है वहाँ पे लोग कच्ची मिट्टी से अपना मकान, क्योंकि वहाँ कच्ची मिट्टी आसानी से मिल जाती है तो कच्ची मिट्टी से अपना मकान बना लेते हैं, क्योंकि वही उनकी गृह निर्माण की सामग्री है, है। और ध्रुवीय क्षेत्र में, यानी कि जो ध्रुव के जैसे आर्कटिक है, अटलांटिक है, या जो भी जो मतलब जो ठंडे प्रदेश हैं जहाँ पे बर्फ़ सालों भर रहती है, वहाँ हिमखंडों से इग्नू बनाया जाता है रहने के लिए। तो आप देख रहे हैं ना कि क्षेत्र के हिसाब से जहाँ पे गृह निर्माण सामग्री मिलती है उसी प्रकार की बस्तियाँ वहाँ बस जाती है। अब ऐसा तो नहीं है आप जो है रहने लग गए सहारा के किसी मरुस्थल में वहाँ ना सरिया जाएगा, ना सीमेंट जाएगा आपका, ना वहाँ संचार व्यवस्था इतनी अच्छी है, ना आपका जो है इंजीनियर वहाँ जाएगा काम करने के लिए, तो आप वहाँ अपना पक्का मकान बना ही नहीं सकते। आप वहाँ उसी के आधार पे जो है वहीं की किसी कच्ची सामग्री या गृह निर्माण सामग्री जो आसपास मिलेगी सहारा मरुस्थल में, उसी से आप बनाएंगे अपना घर। ऐसा तो है नहीं कि आप लेंटर और टाइल वाइल लेके चले जाएंगे और सारा जो है वहाँ कर नहीं कर पाएंगे आप, क्योंकि वहाँ वो नहीं पहुँचेगा। तो आसपास जो गृह निर्माण सामग्री होती है उस हिसाब से ही बस्तियाँ, ग्रामीण बस्तियाँ बसाई जाती हैं। कुछ दो कारक और है, कुछ दो कारक और है, ये ये भी इंपॉर्टेंट है। ये सुरक्षा और राजनीतिक कारक हो सकते हैं। जैसे इसे मैं राजनीतिक कारक मानता हूँ सुरक्षा वाले को, सुरक्षा वाले को मैं राजनीतिक कारक मानता हूँ। वो भौगोलिक कारक हो गए वो चारों, ये मैं सुरक्षा को राजनीतिक कारक मानता हूँ। जैसे सुरक्षा भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, लोगों को अपनी जान बहुत प्यारी है भाई। तो आप देखेंगे कि जिन क्षेत्रों में अस्थिरता आ जाती है या जो बॉर्डर वाले इलाके होते हैं जहाँ युद्ध की स्थिति बनी रहती है या सीज फायर का हमेशा बना रहता है, उपद्रव होता है या दंगा वंगा होता है, वहाँ से लोग जो हैं अपना क्षेत्र छोड़ के जा रहे होते हैं। वहाँ से लोग अपना क्षेत्र छोड़ के चले जाते हैं। आसपास के किसी पड़ोसी या पहाड़ी इलाके पे या ऊंचे इलाकों पे या द्वीपों पे बसाया जाता है, जो सुरक्षा के आधार पे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, महत्वपूर्ण होने चाहिए। जो सुरक्षित क्षेत्र होता है, जो अच्छे से सुरक्षित क्षेत्र होगा, जो पहाड़ी वगैरह होती है, ऊंचाई वाले जो इलाके होते हैं, वहाँ जाके वो बसते हैं, क्योंकि ऊंचाई पे हमला करना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए आप देखेंगे कि भारत में जो अधिकतर दुर्ग हैं, अब ये उस समय के किले मान सकते हैं राजा महाराजाओं के समय पे, वो ज़्यादातर आप देखोगे तो ऊंचे स्थानों पे बने हुए हैं या पहाड़ियों पे बने हुए हैं। आप राजस्थान की हिस्ट्री उठा के देख लीजिए या राजस्थान के प्राचीन दुर्ग या किले उठा के देख लीजिए, वो आपको पहाड़ियों के ऊपर मिलेंगे ज़्यादातर, ज़्यादातर जो है पहाड़ी या ऊंचे स्थानों पे मिलेंगे। इसी प्रकार जो नाइजीरिया के जो खड़े इंसेनबर्ग हैं, वो एक ऐसी सुरक्षित स्थिति प्रदान करते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो है वो खड़े हैं एकदम, ऊंचाई उनकी भी ज़्यादा है, तो वहाँ पे आसपास का इलाका जो है वो सुरक्षित हो जाता है। तो वहाँ लोगों का बसावट आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा है, या आप नेट पे सर्च करके देख सकते हैं। ये हो गया राजनीतिक कारक जिसमें सुरक्षा आता है। दूसरा एक हो सकता है सरकारी कारक या सरकारी योजनाएं, जैसे नियोजित बस्ती, सरकार ने जिन बस्ती को बसाया गया है, सरकार द्वारा जिन बस्तियों को बसाया जाए, तो वहाँ भी बस्तियाँ और लोगों का जो रहना है, निवास है, वहाँ वो बन जाती है, क्योंकि सरकार ने वो बस्तियाँ बसाई हैं, तो जाहिर सी बात है वो बस्ती बन गई है ग्रामीण। सरकार क्या करती है, सभी प्रकार की ये सुविधाएं वहाँ देती है सरकार जो है। जैसे मान लीजिए कोई खनन कार्य शुरू हुआ झारखंड में, झारखंड के क्षेत्र में कोई खनन कार्य शुरू हुआ, अब काम करने के लिए लोग चाहिए वहाँ पे, तो सरकार ने क्या किया, आसपास बस्तियों का निर्माण करवा दिया। वहाँ उन्होंने पानी की सुविधा दे दी, वहाँ उनको जो है आवास की सुविधा दे दी, डॉक्टर वगैरह की सुविधा वहाँ पे मतलब खुलवा दी ऐसे, और सर्विसेज वहाँ पे ला दी, या जो है आप कह सकते हैं कि एक रेलवे स्टेशन वहाँ दे दिया। इस प्रकार का कुछ मैं कह रहा हूँ आपको कि तो क्या करते हैं, सरकार बस्तियों का निर्माण करती है। तो ये क्योंकि सुविधाजनक होते हैं यहाँ पे, तो लोग यहाँ बसने लग जाते हैं। ये भारत के संदर्भ में भी आप कह सकते हो कि भारत में भी ऐसा हुआ है जहाँ पे खनन कार्य शुरू हुए, एक बहुत जो बढ़िया एग्जाम्पल है वो यूथोपिया का है। इथो यूथोपिया नहीं, इथोपिया, मैं हमेशा यूथोपिया ही कह देता हूँ इसे। इथोपिया का जो एग्जाम्पल है वहाँ क्या है कि सरकार ने ग्रामीणीकरण का यानी कि रूरलाइजेशन, ग्रामीणीकरण की योजना शुरू की। वहाँ पे जो है गांवों को बसाने की सरकार ने योजनाएं लागू की। और भारत में भी आप देखोगे कि इंदिरा गांधी नहर जो राजस्थान के अंदर है, इंदिरा गांधी नहर, उसके आसपास के क्षेत्रों में बस्ती बसाना शुरू किया, बस्ती का विकास, विकास है ये, विकास शुरू किया। क्योंकि इंदिरा गांधी नहर के आसपास जो है पानी आसानी से मिल जाता है, और पानी मिल जाता है तो लोग आसानी से रह सकते हैं, खेती आसानी से हो सकती है, तो वहाँ पे बस्तियाँ बसनी शुरू हो गई। तो सरकार द्वारा नियोजित बस्तियाँ, तो ऐसे भी जो है बस्तियाँ बन सकती हैं, ग्रामीण बस्तियाँ बन सकती हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण छह कारक हैं, आप इसमें से चार या पांच अपने एग्जाम में लिख सकते हैं और सेम इसी को उतार भी सकते हैं। अब ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप देख लीजिए। एक मैंने बताया आपको बस्तियों के प्रकार या प्रतिरूप, तो बस्तियों का प्रकार या प्रतिरूप जो है आकृति के आधार पर दो प्रकार का होता है। अब आपको बता रहे हैं ग्रामीण बस्तियों का, यानी कि कहने का मतलब क्या है, बस्ती, इसके भी प्रतिरूप अलग-अलग हो सकते हैं इस बस्ती के। अब ये ग्रामीण है और नगरीय है, तो अब इस ग्रामीण के भी अलग-अलग प्रतिरूप होंगे। तो मैं अब इसकी बात करूंगा। जब मैंने इसकी बात की, सिर्फ बस्ती की बात की, तो वो दो प्रकार के प्रतिरूप थे, सनहत और प्रकीर्ण। अब मैं ग्रामीण बस्ती के प्रतिरूप की बात करूंगा। ठीक है, प्रकार मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में, अंतर समझ में आया होगा। तो ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप या ग्रामीण बस्तियों के प्रकार को अगर आप देखेंगे तो वो अलग-अलग स्थिति में है, अलग-अलग आधार पर उसे बांटा जाता है, अलग-अलग एग्जाम्पल ले, अलग-अलग स्टैंडर्ड लेके उनको बांटा जाता है। प्रतिरूप का सीधा मतलब यह है कि मकान जो है एक दूसरे से कैसे संबंधित है, किस प्रकार से संबंधित है, उनका डिज़ाइन कैसा है। तो अगर आप बांटने की कोशिश करें, उनका वर्गीकरण करने की कोशिश करें, तो विन्यास के आधार पर, यानी कि यानी कि बसावट के आधार पर भी इन्हें बांटा जाता है ग्रामीण बस्तियों को। कैसे? जैसे मैदानी ग्राम हो सकते हैं, जैसे मैदानी ग्राम हो सकते हैं। मैदानी ग्राम मतलब क्या है? जो मैदान पे हो। मैदान का मतलब यहाँ पे क्रिकेट का मैदान नहीं है, मैदान का मतलब यहाँ पे सपाट भूमि पे जो मैदान होंगे तो हम उन्हें मैदानी ग्राम कहेंगे। जो पठार के ऊपर, जैसे नाग छोटा नागपुर का पठार है, जो पठार के ऊपर बसी हुई ग्रामीण बस्तियां हैं, हम उसे पठार ग्राम कहेंगे या पठारी ग्राम कहेंगे, पठारी ग्राम। जो तट पर बसे हुए, भारतीय हिंद महासागर के तट पर बसे हुए जो भारत के जो या अरेबियन सी के तट पे बसे हुए जो ग्राम हैं, हम उसे तटीय ग्राम कहेंगे क्योंकि वो तट पर बसे हुए हैं। जो वन के आसपास हैं हम उन्हें वन ग्राम कहेंगे। मैं बसावट के आधार पर बात कर रहा हूँ, इनकी स्थिति के आधार पर।
है ना। ऐसी मरुस्थली ग्राम है, पहाड़ी ग्राम है। तो ये आप समझ सकते हैं कि इनके बसावट के आधार पे हम कह रहे हैं, विन्यास के आधार पे इस प्रकार के ग्राम हो सकते हैं। कार्य के आधार पे भी ग्राम होते हैं। कुछ गांव ऐसे होंगे जहाँ पे सिर्फ कृषि करी जाती है, तो उन्हें हम कृषि ग्राम कहेंगे। कुछ ऐसे गांव हैं जहाँ पे पशुओं को ज़्यादातर पाला जाता है, जैसे अदंग आप कह सकते हो, जो जहाँ पे पशुओं को और गाय भैंस को ज़्यादा पाला जाता है दूध के लिए, तो आप उसे कह सकते हो एक तरह से कि वो पशुपालक ग्राम है, क्योंकि वहाँ पशुओं को पाला जाता है। ऐसी लकड़हारों का ग्राम होता है जहाँ पे सिर्फ लकड़ियों का काम किया जाएगा। मतलब एक आप इससे एक एग्जाम्पल समझ सकते हो, जब मछुआरों का कोई ग्राम गांव हो सकता है, जैसे साउथ इंडिया में या गोवा में या महाराष्ट्र में मछुआरे ग्राम होते हैं, क्योंकि वहाँ मछलियों का ही काम ज़्यादा किया जाता है, तो वो मछुआरों का ग्राम हो जाएगा। मैं लिख देता हूँ मछुआरा ग्राम भी इम्पोर्टेंट हो सकता है कि ग्राम। आकृति के आधार पे भी हो सकता है। अब देखिए आया ना, ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप आकृति के आधार पे तो बहुत सारे हैं, लगभग छह हैं। मैं एक एक करके बताऊंगा छह में कौन कौन से हैं, तो मैं अगले पेज पे बता रहा हूँ। आकृति के आधार पर ग्रामीण बस्तियां, देखिए अब ये पूरा हुआ ना सेंटेंस, आकृति के आधार पे ग्रामीण बस्तियां। तो आकृति के आधार पे ग्रामीण बस्तियां तो आप देखेंगे छह प्रकार की होती हैं। पहला है रेखीय प्रतिरूप या रेखीय प्रतिरूप की के ग्राम। रेखीय प्रतिरूप का मतलब क्या है, मैं आपको एक एग्जाम्पल भी थोड़ा थोड़ा देता रहूँगा। वैसे आप पेज नंबर 95 खोल सकते हैं अपनी किताब की और उसमें आप देख सकते हैं, आपको पूरा एग्जाम्पल दिया हुआ है, फिर भी मैं यहाँ पे नीचे बना के दिखा दूंगा। रेखीय प्रतिरूप का मतलब क्या है, सड़क है, ये बनी है आपकी सड़क, सड़क के बगल में बस गई बस्तियाँ, ये आपके घर बन गए। तो ये जो बस्तियाँ बसी हैं, जो एक लाइन से बसी हैं, एक रेखा के बिल्कुल दोनों तरफ, तो आप इसे कहेंगे रेखीय प्रतिरूप की ग्रामीण बस्ती। ये रेलवे ट्रैक के बगल में भी हो सकती है, आपने देखा ऐसा होता है, बिल्कुल होता है ऐसा। तो इसे हम कहेंगे क्या, रेखा के जो क्योंकि दोनों तरफ बनी है तो हम उसे कहेंगे रेखीय प्रतिरूप की बस्तियां। जैसे सड़क, रेल लाइन, नदी के बिल्कुल किनारे, नहर के किनारे बनी हुई पर स्थित बस्तियों को रेखीय प्रतिरूप बस्तियां कहेंगे, जो ग्रामीण बस्तियों का एक प्रतिरूप है। दूसरी होती है आयताकार प्रतिरूप की बस्तियां। अब आयताकार प्रतिरूप की बस्तियां कौन सी होनी चाहिए, देखिए जब जब रोड है चौराहे पे, जब रोड चौराहे पे काटता है तो आप देखते हैं क्या कि यहाँ बस्तियाँ बन रही हैं, ये इसके तरफ बस्तियाँ, यहाँ भी बस्ती बन जा बस जाती है, फिर ऐसे बस्ती बस जाती है, है ना, पूरे चौराहे तक पे बस्ती बस जाती है। तो जब ऐसे ये जब समकोण पे काटती हैं, सड़कें समकोण पे काटती हैं, तो इसे कहते हैं हम आयताकार प्रतिरूप की बस्तियां। इसमें सड़कें आयताकार होती हैं जो एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं, जो एक दूसरे को समकोण पर काटती है। आप इसे चौक पट्टी प्रतिरूप भी कह सकते हैं, आप इसे चौक पट्टी प्रतिरूप की बस्ती भी कह सकते हैं। तीसरा है वृत्ताकार प्रतिरूप। वृत्ताकार प्रतिरूप का मतलब क्या है? देखिए, मान लीजिए ये आपका आपके गांव का तालाब है, मान लीजिए आपके गांव का तालाब है। अब इसके चारों तरफ बस्ती बस गई, इसे आप कहोगे क्या? वृत्ताकार प्रतिरूप। या मान लीजिए पहले वाले गांव में होता था कि एक ऐसा बीच में मैदान छोड़ दिया जाता था, एक ऐसा एक यहाँ पे एक या मंदिर या कुछ भी ऐसा बना दिया जाता था या खंबा डाल दिया जाता था और इसके चारों तरफ जो है बस्तियाँ ऐसी फिर बसा ली जाती थी। लापतागंज में आपने देखा होगा, सब टीवी पे एक सीरियल आता था, नहीं आता तो आप जाके देख सकते हैं। उसके गांव में आप देखोगे तो वो इसी प्रकार का गांव है कि बीच की पूरी ज़मीन छोड़ दी है, इसलिए छोड़ दी है ताकि वहाँ मवेशी वगैरह को बांधा जा सके और सुरक्षित प्रदान किया जा सके, मवेशी वगैरह को संपत्ति की सुरक्षा की जा सके। तो इस प्रकार से जो है गांव बसाए जाते थे। या आप झील तालाब के चारों ओर की बस्ती देख सकते हो, तो वो वृत्ताकार रूप की बस्ती होती है। झील तालाब के चारों ओर बस्तियों का बस जाना, बस जाने से इनका विकास होता है। किसका विकास होता है? वृत्ताकार प्रतिरूप की बस्तियों का विकास होता है। तारे के आकार की प्रतिरूप की बस्तियां, भाई एक पॉइंट है, कोई एक चौराहा एक पॉइंट है, एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे बहुत सारी सड़कें जो हैं आकर मिलती हैं। ऐसा होता है, ऐसा होता है, कहाँ होता है ऐसा? ज़्यादातर होता है भाई आपका आ, जो घाटी वाले इलाके होते हैं, क्योंकि पहाड़ों से बहुत सारी जो है रोडें आ रही होती हैं, सड़कें आ रही होती हैं और एक जगह जो है वो जाकर मिलती हैं, कोई एक सेंटर पे मिलती हैं या एक घाटी में आके मिलती है, अलग अलग पहाड़ियों से रास्ता आता है। तो इनके अगल बगल में आप देखते हैं क्या कि इनके अगल बगल में जो है पूरी बस्ती बस जाती है। तो ये जो इसका जो आकार है वो एक तारे तारानुमा हो जाता है, एक तारे के आकार का हो जाता है। एक बिंदु पर कई सारे मार्ग का मिलना, मिलना मिलना और मार्ग किनारे बसे मकानों से बस्तियों का निर्माण तारे आकार के, तारे के आकार के प्रतिरूप की बस्तियां होती हैं। आपने, आप ये पेज नंबर 95 पे देख सकते हैं, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। पांचवी है टी आकार की बस्ती, वाई आकार की बस्ती या क्रॉस आकार की बस्ती। देखिए तिराहा जिसे हम कहते हैं, ये ये एक रोड है, ये एक हाईवे जा रहा है आपके गांव, ये आपका, ये आपके गांव का ये रोड है, ये जाके हाईवे से मिल गया तो ये टी बन गया ना। तो इस तरह की बस्ती होती है कि यहाँ भी जो है घर बने होते हैं, यहाँ भी जो है घर कई सारे बने हुए होते हैं, ठीक है। और क्योंकि ये सड़क है तो इसके किनारे भी सड़क बनी होगी, तो ये जो बस्ती होगी ये टी आकार की बस्ती होगी। ऐसे ही कई बार होता है कि दो सड़क ऐसे आ रही होती है, इधर से एक आ रही होती है, एक, एक सड़क इधर से आ रही होती है और आपस में जाके आगे मिल जाती है, किसी तीसरे रास्ते से मिल जाती है। तो ये जो मिलती है ये वाई आकार की बस्ती हो जाती है। ऐसी क्रॉस आकार की बस्तियाँ होती हैं जो इस प्रकार की रोड होती हैं, जो इस प्रकार की रोड हो जाती है, तो ये क्रॉस आकार की बस्तियाँ हो जाती हैं, ठीक है। टी आकार, वाई आकार और क्रॉस आकार की बस्ती ऐसी, ठीक है। तो यहाँ देखिए टी आकार और वाई आकार या क्रॉस आकार की बस्ती, सड़क पर तिराहे पर बस्ती वो टी आकार की है। जब दो मार्ग आकर किसी तीसरे मार्ग पर मिलते हैं तो वो वाई आकार की बस्ती है, जैसे मैंने इसमें बताया। चौराहे के चारों ओर अगर बन जाए तो वो क्रॉस आकार की बस्ती है, ठीक है। तो आयताकार प्रतिरूप वगैरह में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इसमें। दोहरे ग्राम क्या होते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग। दोहरे ग्राम क्या होते हैं, ये नदी है आपकी, ये नदी है आपकी, तो नदी के आसपास ये पूरा गांव बसा रहेगा या शहर बसा रहेगा या जो भी चीज़ है बस्ती है, ग्रामीण बस्ती बसी होगी। अब नदी के इस यहाँ पे जो है पुल बन गया, तो ये जाहिर सी बात है ये रोड आगे भी जाएगा और इधर भी जाएगा, तो अब इसके भी इधर भी बस जाएगा, तो दोहरा आकार हो जाता है ये, ये दोहरा चौराहा नहीं होगा ये, क्योंकि ये नदी है, ये रोड है, लेकिन ये दोहरे ग्राम का निर्माण करता है। इन बस्तियों का फैलाव नदी पर पुल या फेरी दोनों तरफ, फेरी, फेरी के दोनों तरफ होता है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये आ, समझ में आ गया होगा। छह इसमें इंपॉर्टेंट है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है ग्रामीण, क्योंकि वीडियो इसलिए लंबी हो रही है क्योंकि मैं ग्रामीण पूरा खत्म करने वाला हूं इसमें, और फिर दूसरी ही वीडियो आएगी वो होगी आपकी आ, शहर, या मैं मैं एक काम करता हूं कि एक तीसरी वीडियो बना देंगे जिसमें जो है हम विकास ग्रामीण बस्तियों और शहरी बस्ती दोनों की समस्याओं की चर्चा कर लेंगे। जो सेकंड वीडियो सेकंड पार्ट है वो शहरी बस्तियों के ऊपर है, और जो थर्ड पार्ट है उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसके अंदर मैंने चर्चा की है ग्रामीण बस्ती और शहरी बस्ती दोनों बस्तियों की जो समस्याएं हैं उनके ऊपर चर्चा की है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप इसे, आपको वीडियो पसंद आई होगी, आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। धन्यवाद।